फर्स्ट ऑफ ऑल जब ये इस मूवी का ट्रेलर आया था वो मुझे इतना कुछ खास पसंद नहीं आया था, फिर भी मैंने सोचा क्यों ना यार इस मूवी को देखा जाए, क्योंकि होता है ना कि ट्रेलर हमें इतना खास पसंद नहीं आता, लेकिन मूवी के अंदर कुछ अच्छी चीजें निकल जाती हैं, मूवी बहुत बढ़िया जाती है। तो ये सोचकर मैं मूवी देखने गया। तकरीबन जो इस मूवी की जो लेंथ है वो दो घंटे पंद्रह या बीस मिनट के आसपास रखी गई है। तो अब बात कर लेते हैं इस मूवी की जो कहानी है उसमें हमें क्या देखने को मिलता है। देखो अगर ट्रेलर देखा है तो अब ऑब्वियसली आपको पता चल जाएगा इसकी कहानी क्या होने वाली है, क्योंकि सारी कहानी जो इस मूवी की है वो उस ट्रेलर में दिखा दी गई है। फिर भी थोड़ी बहुत रोशनी इसकी कहानी के ऊपर मैं भी डाल देता हूं। एक Mahi नाम का एक व्यक्ति होता है जो क्रिकेटर बनना चाहता है, लेकिन उसके रास्ते में आते हैं उसके पिता, क्योंकि कहते हैं कि भाई साहब बहुत हो गया तेरा ये खेलना कूदना, आजा दुकान संभाल ले। लेकिन Mahi का मन नहीं मानता कि यार नहीं यार मैं क्रिकेटर बनना चाहता हूँ, लेकिन वो उस रास्ते में मतलब सक्सेस नहीं हो पाता है, क्रिकेटर बनने में कामयाब नहीं हो पाता है। फिर इसके बाप इसका जो है वो जबरदस्ती इसको दुकान पे बिठा देते हैं। अब इसकी शादी होती है, शादी होने के बाद इसको पता चलता है भाई साहब इसकी वाइफ इससे बेटर Cricket खेलना चाहती है। तो अब ये दुनिया से लड़के, अपने परिवार से लड़के अपनी वाइफ को क्रिकेटर बनाना चाहता है और उसका वो कोच बन जाता है। India में उसका सिलेक्शन करवाना चाहता है, यानी Indian women Indian cricket team में उसका सिलेक्शन करवाना चाहता है। अब क्या वो सिलेक्शन करवा पाएगा, क्या वो जो चीजें इसने सोची वो अचीव कर पाएगा, क्या क्या उसकी लाइफ में प्रॉब्लम आती है, इन सब चीज के लिए तो आपको देखो ये मूवी देखनी पड़ेगी। अब बात करते हैं कि मूवी में क्या अच्छा है और क्या बुरा। देखो अच्छे के बारे में अगर बात करूं तो फर्स्ट ऑफ ऑल जब मैं इसके बारे में लिखने बैठा, जब मैं इस मूवी को देखकर आया और मैंने जो एक कॉपी के अंदर मैं लिखता हूं कि भाई मुझे ये ये पॉइंट जो है इस मूवी के बारे में बोलने हैं, तो अच्छे के बारे में जब मैं लिखने बैठा मैं काफी देर तक बस ऐसे पेन हाथ में ले बैठा रहा। मैंने कहा यार क्या लिखूं इसके बारे में, क्या अच्छा देखने को मिला है मुझे इसमें, मतलब मैं परफॉर्मेंस के बारे में लिखूं या मुझे इसका डायरेक्शन पसंद आया या मुझे इसकी कहानी पसंद आई, क्या मुझे इसका पसंद आया। तो भाई साहब ज्यादा सोचने के बाद बस मुझे लगा कि यार इसके पंद्रह से बीस मिनट जो इस मूवी के शुरुआत के वो ठीक है, मतलब उसमें एक स्ट्रगल देखने को मिलता है, थोड़ा बहुत हमें इमोशनल एंगल भी वहां देखने को मिलता है। एक हारा हुआ इंसान कि भाई साहब उसके रास्ते में उसके पिता आ रहे हैं, वो कुछ नहीं कर पा रहा है। फिर इसके अलावा एक दो सीन जो है इस मूवी में वो कॉमेडी वाले हैं, वो मुझे ठीक लगे। बस इतना ही अच्छा है इस मूवी में। कमियां तो भाई साहब इसमें भर भर के रखी हुई हैं। तो सबसे पहले अगर मैं कमियों में बात करूं तो एक जो चीज सबसे ज्यादा मुझे इरिटेट करती है वो है Rajkummar Rao का जो करेक्टर इसमें देखने को मिलने वाला है। क्योंकि इसमें आप देखेंगे ना कि Rajkummar Rao शुरुआत में आपको देखने को मिलेगा कि यार बहुत ज्यादा अच्छे हैं, एक सपोर्टिव हस्बैंड है, अपनी वाइफ को बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं और उनके सपने के लिए भाई साहब वो हर हद पार करने को तैयार हैं। लेकिन फिर थोड़ी कुछ टाइम बाद में ही क्या दिखा दिया जाएगा, वो बहुत ज्यादा ग्रीडी, एक सेल्फिश इंसान है। फिर थोड़ी देर बाद क्या दिखा दिया जाएगा, अरे भाई साहब वो तो एक आइडल पर्सन है, आइडल हस्बैंड है, लड़कियां तो उसके लिए मरती होंगी कि ऐसा हस्बैंड उनकी लाइफ में आए। ये जो शेड चेंज एकदम एकदम से चीजें दिखा रहे थे ये बहुत ज्यादा इरिटेट करता है यार।
वो उसके ऊपर वर्क में मुझे लगता है कि बहुत कम किया गया, इतनी घटिया राइटिंग उसके ऊपर लिखी गई है। अब एक और सीन जो आता है इसके अंदर, इस मूवी में एक माँ बेटे का एक सीन होता है जिसके अंदर माँ अपने बेटे को ये समझाती है कि बेटा असली खुशी क्या है लाइफ में, असली खुशी किसे कहेंगे कि तू सक्सेस हो जाएगा या फिर तू स्टार बन जाएगा, तेरे को फेम मिल जाएगा, तू खुश हो जाएगा, कितने दिन की वो खुशी रहेगी। तो ये जो कन्वर्सेशन होती है ना, मैं कहूंगा यार इसके ऊपर भी बहुत बेकार काम किया गया है। मतलब आप के सर से ऊपर चली जाएगी कि वो कहना क्या चाह रहे हैं, उसका मतलब क्या है। मतलब ये जो सीन देखते देखते मेरे मुंह से अपने आप निकल गया, अबे क्या बकवास दिखा रहे हो यार, ये क्या मतलब बनता है इस चीज का। एक और जो चीज जो इसमें Cricket को लेकर दिखाई गई है, Cricket जो स्पोर्ट इसमें दिखाया गया है, वो भी इतना कुछ खास फोकस उसके ऊपर डाला नहीं गया है कि हाँ भाई बहुत टेक्निकली उसको दिखाया गया है, बहुत अच्छे से बैटिंग करते हुए उसके अंदर दिखाया गया है। नहीं, बस आपको कैमरा उनके पास लेके जाना था, जो Janhvi Kapoor है उन्होंने बस शॉट लगाते हुए दिखा दी, बस उनको उन्होंने कैमरे से शूट कर लिया, हाँ हम इसको बेहतर करके दिखा देंगे, वो चीजें दिखा दी। अब इस मूवी की अगर आप स्टोरी समझे तो एक डॉक्टर जिसके पिता अपनी बच्ची को कहते हैं कि बेटा तुझे क्रिकेटर नहीं खेलना, तुझे डॉक्टर बनना है। अब वो बच्ची अपने पिता की बात मान के डॉक्टर डॉक्टर बन जाती है। अब एक टाइम उसको रियलाइज होता है, उसका हस्बैंड रियलाइज करता है अरे नहीं तू डॉक्टर के लिए क्यों बनी है, तू तो Cricket के लिए बनी है। अब वो Cricket पच्चीस छब्बीस साल या उसकी एज ज्यादा हो जाती है, तब जाके वो Cricket खेलना शुरू करती है। और भाई साहब वो एक साल के अंदर India की टीम के अंदर सेलेक्ट भी हो जाती है। वाह यार कितनी बढ़िया कहानी है, मतलब ऐसी स्टोरी तो हमने देखी नहीं है। इतनी जो मेहनत कर रहे थे उनको मारो गोली यार, बस आप आओ, एक साल की मेहनत बहुत है आपके लिए, आपको एकदम फटदनी से आपको सिलेक्ट कर देंगे। और जब ये सारी चीजें मैं देखे जा रहा था तो मैं ये सोच रहा था यार इस मूवी का एंड क्या होगा, क्या ये बताना चाहते हैं, क्या ये दिखाना चाहते हैं। भाई एक मूवी होती है ना कि जिसके अंदर आपको कोई मोटिवेशन बताए कि भाई साहब ऐसे आप अपनी लाइफ में सक्सेस हो सकते हो, या फिर आपके अंदर कोई नई सोच डाले कि हाँ यार ये थोड़ी सोच आपकी खराब है, इस सोच को आप अपनाइए जिससे लाइफ बेहतर हो जाएगी, या फिर आपको वो एंटरटेनमेंट दे। भाई साहब इसके अंदर कोई भी ऐसी चीज नहीं थी। पूरी मूवी के अंदर जब भी मूवी खत्म हो जाती है आपको इसका मतलब समझ में आया कि यार ये भाई साहब मूवी जो है आपको सर में दर्द करने के लिए दी गई है ना। इसके अंदर कोई ढंग से लव स्टोरी बनाई गई कि भाई साहब ये जो दो Rajkummar Rao है और Janhvi Kapoor है, इनके बीच में जो मियाँ बीवी हैं इनमें बहुत अच्छे से एक अंडरस्टैंडिंग, एक प्यार मोहब्बत इनके अंदर डेवलप किया जाए। नहीं भाई साहब, करेक्टर डेवलपमेंट भाई साहब नील बटे सन्नाटा कैरेक्टर डेवलपमेंट इसमें देखने को मिला। इसके अलावा अगर बात करें माँ बेटे का एक रिलेशन इसमें दिखाया गया है, उसके ऊपर रत्ती भर भी फोकस नहीं किया गया। एक पिता अपने बेटे से नफरत करता है और लास्ट में जाकर एकदम से मान जाता है, अरे क्या हो गया ऐसा, एक बेटे को एहसास हो गया अरे नहीं मुझे तो मेरी नजरों में इज्जत मिल गई। अरे क्या क्या वाहियात चीज दिखा रहे हो यार, ऑडियंस तो एक्सेप्ट कर लेगी ना इस चीज को। और कहानी की बात करूं तो यार देखो कहानी पूरी की पूरी प्रिडिक्टेबल है। Rajkummar Rao का एक भाई दिखाया जाता है, उसका भी कोई इतना कुछ खास इंपैक्ट नहीं दिखाया, जिस तरीके के मुझे लगा कि यार हाँ इस इंसान के ऊपर भी कुछ फोकस किया जाएगा, जिस तरीके से ये परेशान है, नहीं उसके ऊपर भी कोई फोकस नहीं किया गया। Janhvi Kapoor की जो माँ है इसके अंदर उनको कुछ कोई डायलॉग उसको नहीं दिया गया। Janhvi Kapoor भी बहुत कम इस मूवी के अंदर आपको बोलती हुई नजर आएगी, ठीक ही है कमी बोलिए तो। एक तरीके से देखो यार इस मूवी के ऊपर पैसे लगाना मेरे लिए तो यार उस लिहाज से बात करूं तो वेस्ट ही गए हैं, मुझे कोई बेनिफिट नहीं हुआ, सर में दर्द हुआ, थिएटर से बाहर निकला, अपने आप को कोसा मैंने, क्या बकवास चीज देख ली। मेरी तरफ से तो देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा टू आउट ऑफ टेन। मुझे नहीं पता मैं इसको दो क्यों दे रहा हूं, बस दे रहा हूं। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो मैं तो रिकमेंडेड नहीं करूंगा कि यार आप जाके इस तरीके की मूवी देखें, कोई इसके अंदर आपको सक्सेस या कोई मोटिवेशन या कोई नई सोच या एंटरटेनमेंट कुछ भी नहीं मिलने वाला है, कुछ भी नहीं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।